हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का बहुत समय बाद एक फैंटेसी प्रीव्यू में। आ चुका है वो सीजन जिसका था हम सभी बेसब्री से इंतजार। आईपीएल का समय आ चुका है एंड पहला मुकाबला है सीएसके बनाम आरसीबी जो खेला जाएगा at Chepauk. And no prizes for guessing किसको मैं सपोर्ट कर रहा हूँ, किसका मुझे लग रहा है कि विन प्रेडिक्शन होगा। तो without wasting any further time चलते हैं हमारे पहले प्रीव्यू की तरफ for the big season. CSK बनाम आरसीबी। विन प्रेडिक्शन मेरा चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ, नॉट ओनली क्योंकि मैं सपोर्ट कर रहा हूँ बट क्योंकि होम ग्राउंड भी है चेन्नई का, तो एडवांटेज वहां पे बहुत बड़ा होगा उनके लिए। 60% मिनी जीएल्स, 40% एसएल्स एंड याद रखना कि 50% इन्वेस्टमेंट हम कर लेंगे, कर लेंगे पहले पांच गेम्स के लिए, उसके बाद हम इन्वेस्टमेंट बढ़ाएंगे बेस्ड ऑन अंडरस्टैंडिंग की टीम की क्या प्लान्स है, किस तरीके से बॉलर्स को यूज किया जा रहा है, बैटर्स कहाँ पे आ रहे हैं, पिचेस कैसे खेल रहे हैं, ये सब समझने के बाद हम अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाएंगे। एक और बात याद रखिए कि फाइनल टीम आपको मिल जाएगी ऑन टेलीग्राम। टेलीग्राम का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। एंड प्रीव्यूज की बात की जाए तो सारे मैचेस के मैं प्रीव्यू कर पाऊंगा कि नहीं, इसका कोई कंफर्मेशन नहीं है, बट कोशिश यही रहेगी कि ज्यादा से ज्यादा मैचेस के लिए आप तक पहुंच पाऊँ। 60% mini GLs, 40% SL, small leagues on MyMaster11 एक बहुत बड़ा गिव अवे होगा पहले गेम के लिए, तो do stay tuned for that. App का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। बहुत सारे बेनिफिट्स है आगे सिर्फ आपके लिए एक्सक्लूसिवली जो मैं आपको बताऊंगा through this preview. Mini GLs on Dream11, MyFab11, but ज्यादातर Dream11 एज वहाँ पे लीग फिलिंग रेट अच्छा है, तो वै, वैसे मैं इसी तरीके से लीग स्प्लिट करता हूँ। अपनी स्मॉल लीग्स में खेल रहा हूँ माई मास्टर 11 पे एंड कुछ मिनी जीएल्स उनके पास भी है तो वो मैं वहाँ पे ज्वाइन कर लेता हूँ एंड बाकी mini GLs on Dream11. Opinion trading आप खेल सकते हो ऑन Real11. I think ये मैं आप सबको सिखाता जा रहा हूँ एंड थोड़ा बहुत हम खेलते आ रहे हैं एंड काफी अच्छा अब तक वहाँ पे सिनेरियो सेट हुआ है, तो आईपीएल में और भी मजा आएगा। ये सारे ऐप्स के लिंक्स है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Exchange22 पे भी रुपीज हंड्रेड रियल कैश है आप सभी के लिए, सिर्फ आपको साइन अप करना है, तो जल्दी से साइन अप कर लो। ऐप का लिंक है वीडियो के नहीं है। एक बहुत बड़ा लीडर बोर्ड भी है ऑन Exchange22। यहाँ पे आपको दिख रहे हैं गाड़ियों की भीड़, साथ साथ में है बाइक्स, फोन्स एंड बहुत सारे कैश प्राइजेस। तो अपना समय बर्बाद मत करिए एंड जल्दी से जाके साइन अप कर लीजिए ऑन Exchange22। यहाँ पे आपको सिंपली प्लेयर्स को बाय या सेल करना है इस सिंपल तरीके से जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। Exchange22 पे भी मैं एक अलग वीडियो बना चुका हूँ कि कैसे खेलना है, अगर आपने नहीं देखा है आप जाके देख सकते हैं चैनल पर, क्योंकि यहाँ पे ना आपको पे करना है जीएसटी, ना आपको पे करना है टीडीएस। तो एक बहुत ही बढ़िया ऐप आप सभी के लिए एंड आपको मिल जाएगी सारी final updates on Twitter and Telegram. दोनों के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। कोशिश करके लिंक से ही जुड़ेगा ताकि कोई भी फेक चैनल से आप ना जुड़े, कोई भी प्राइम पेड कुछ नहीं चलाते हम। And like comment share subscribe हमेशा करते रहेगा ताकि ये कंटेंट और लोग तक पहुंच पाए एंड वीडियो एंड तक जरूर देखेगा।
Weather report की बात की जाए तो clear weather expected for this game, but humidity थोड़ी ज्यादा हो सकती है यहाँ पे। ह्यूमिडिटी से क्या होता है जनरली गेम में, एक तो ज्यादातर एंड ऑफ द गेम तक कभी कभार ड्यू भी आ जाती है। दूसरी चीज की जब ह्यूमिडिटी ज्यादा होती है थोड़ी बहुत मूवमेंट मिलती है for the pacers in the start, तो इन बातों का ध्यान बिल्कुल रखिएगा। Pitch report की बात की जाए तो जनरली यहाँ पे उतनी इजी नहीं होती पिचेस फॉर बैटिंग, एंड हमने जो वर्ल्ड कप में देखा ये देखा कि कुछ पिचेस काफी अच्छी थी, कुछ पिचेस काफी बैटिंग के लिए बढ़िया, कुछ पिचेस बॉलिंग के लिए बढ़िया। एंड जो नेचुरल नेचर है इस पिच का वो तो स्लो ही है। Even on good batting pitches थोड़ा सा स्लोनेस आपको जरा जरूर दिखता है, मे बी टर्न उस पर कम हो। अब आप पिच डायमेंशंस की बात करें तो 66 67 मीटर्स, उसके अलावा 73 74 मीटर स्ट्रेट एंड 58 मीटर्स दूसरी साइड पे, एंड ये आपको दिख रही है पिच की फोटो। तो ज्यादा समय इस पे बर्बाद नहीं करूंगा, as at the end of the day जो दिन पे पिच रहेगी उस पे ही सब कुछ निर्भर करेगा। Average turn in the World Cup हमने देखा अबाउट 2.9 डिग्रीज, जो काफी है बैटर्स को ट्रैवल करने के लिए, क्योंकि हमने लास्ट आईपीएल में जो देखा दूसरे वेन्यूज पे 1.5 टू 1.8 डिग्रीज था, वाइल हैदराबाद एंड चेन्नई में हमने up to two and two and half degrees वहां पे देखा। तो ये इनफ टर्न है टू डिस्टर्ब द बैटर्स, उस बात का ध्यान रखिएगा। एंड ये लास्ट ईयर का टूर्नामेंट अहमदाबाद में 2.1 डिग्रीज एंड चेन्नई में अप टू 3.2 डिग्रीज जडेजा का एवरेज स्पिन था। ये इनके की स्पिनर होंगे, हेंस ये स्टैट आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। एंड वर्ल्ड कप में भी इन्हें अच्छा खासा स्पिन मिला था एट चेन्नई। तो इन बातों का ध्यान बिल्कुल रखिएगा जब आप अपनी टीम बना रहे हो, ग्रैंड लीग की चॉइसेस आप रोटेट कर रहे हो, एज कुछ प्लेयर्स वो हिसाब से काफी क्रूशियल बन जाएंगे based on the conditions. Squad news की बात की जाए तो डेविन कॉनवे अनअवेलेबल, मतीशा पतिराना जो भी हम सुन रहे हैं अब तक 4-5 हफ्तों के लिए बाहर हो सकते हैं, बट कुछ ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं उन पे। उसके अलावा मुस्तफिजुर रहमान इंजरी से जूझ रहे थे, अपना ओवर बीच में छोड़ दिया था अब रिसेंटली उन्होंने मैच में अगेंस्ट श्रीलंका, बट आ चुके हैं यहाँ पे, तो मे बी खेल रहे हैं from the start. Let's see क्या होता है उसके बारे में। अब चलते हैं हमारी टीम्स की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हैं CSK vs RCB। CSK की बात की जाए तो I am expecting कि अब कॉनवे अनअवेलेबल हैं तो रचिन रविंद्र यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। Ruturaj Gaikwad, Ajinkya Rahane, Shivam Dube, Daryl Mitchell, Ravindra Jadeja, M S Dhoni, Deepak Chahar, Shardul Thakur जो वापस आ चुके हैं, महेश तीक्षणा एंड मोस्टली मुस्तफिजुर रहमान। अब यहाँ पे स्लॉट में मुस्तफिजुर रहमान या तो मोइन अली आ सकते हैं ऊपर या तो मिचेल सैंटनर आ सकते हैं लोअर ऑर्डर में। तो यही है जो मेन चॉइसेस इनके पास बच रह जाते हैं after Conway and Pathirana. Sorry अगर आवाज थोड़ी सी खराब आ रही है, अब तक गला ठीक नहीं हुआ है, पता नहीं 2 महीने से क्या चल रहा है। कोई उपाय है आपके पास तो जरूर बताना पड़े। नहीं चलते हैं आरसीबी की तरफ। फैफ डुप्लेसी, विराट कोहली दोनों टॉप ओपनर्स, रजत पाटीदार जो थोड़े से खराब फॉर्म से जूझ रहे हैं बट अलग फॉर्मेट में, Cameron Green, Glenn Maxwell, Dinesh Karthik जो आ रहे हैं लॉन्ग ले ऑफ के बाद, महिपाल लोमरोर, अल्जारी जोसेफ। अब ये स्लॉट में भी बहुत सारे ऑप्शन हैं इनके पास, रीस टॉपली भी खेल सकते हैं, लॉकी फर्गसन भी खेल सकते हैं, एक सलीके के बहुत टाइप के प्लेयर्स हैं इनके पास इस रोल के लिए, बट खेल तो ज्यादातर एक ही सकता है अनलेस ये कैमरन ग्रीन को भी ड्रॉप कर दें, बट अनलाइकली है जो प्राइस पे लेके आए। मोहम्मद सिराज, करण शर्मा एंड वैशाख विजय कुमार, पता नहीं है ऑटो करेक्ट मैं तीन बार करेक्ट कर चुका हूँ फिर भी वापस यहाँ पे विशाल आ गया, but anyway Vyshak Vijay Kumar for the last choice. इस स्लॉट में भी आकाशदीप खेल सकते हैं, इंप्रेसिव टेस्ट डेब्यू था उनका इंडिया के लिए एंड थोड़ा स्किडी बॉल वो भी डालते हैं। अब याद रखिए हम इतने सारे लीग्स खेलेंगे, इतने सारे स्मॉल लीग्स खेलेंगे, best place to play small leagues my master 11, not only क्योंकि ये लीडर बोर्ड है बट क्योंकि कमीशन भी लो है, फर्स्ट प्राइस पे मर्सिडीज बेंज है एंड बहुत सारे प्राइजेस हैं अप टिल मैनी रैंक्स। तो इंश्योर आप पार्टिसिपेट करें, आप स्मॉल लीग्स वैसे भी ज्वाइन करेंगे तो अपना कमीशन भी बचाइए, साथ साथ में वो स्मॉल लीग्स की क्वांटिटी से आप प्राइजेस भी जीत सकते हो। So don't miss out on this chance. And आप चलते हैं चेन्नई सुपर किंग्स। तो चेन्नई सुपर किंग्स के लिए फर्स्ट बैटर यहाँ पे होंगे Rachin Ravindra, opening batter and spinner भी हैं। फर्स्ट इनिंग्स में थोड़ा सा स्ट्रगल किया अब तक, टी ट्वेंटीज में बहुत ही रिसोर्सफुल लेफ्ट आर्म स्पिनर है। फ्लैट आउट पिचेस पे ज्यादातर इन्हें मदद नहीं मिलती, बट उसके अलावा बहुत ही हैंडी प्लेयर यहाँ पे। अब ऑफ कोर्स ये इनका पहला सीजन है तो ना ही आरसीबी के सामने खेले हैं ना ये चेन्नई में खेले हैं, हेंस यहाँ पे आपको कुछ डेटा नहीं दिख रहा। फैंटेसी वैल्यू अपॉर्चुनिटी मीटर क्या है, जो लोग पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, ये है कि प्लेयर बैट एंड बॉल के साथ कितना कंट्रीब्यूट कर सकता है, कितनी उसको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, मतलब कितने ओवर्स मिलेंगे, कितना बैटिंग का चांस मिलेगा, उसी बेसिस पे वो मीटर सेट होता है। एंड रिस्क मीटर क्या है कि प्लेयर कितना रिस्क लेके बैटिंग कर रहा है। अगर रिस्क मीटर हाई है for the for a batter मतलब थोड़े ज्यादा रिस्की है, वाइल फॉर अ बॉलर अगर रिस्क मीटर है मतलब बेटर है, वाइल कम है बैटर के लिए मतलब फैंटेसी वैल्यू आपके लिए उनसे बेहतर हो सकती है, वाइल बॉलर के लिए कम है मतलब फैंटेसी वैल्यू भी वहां पे कम हो जाती है। तो थोड़ा इनवर्सली इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ये बात। तो ये हुई रचिन रविंद्र की बात। ऋतुराज गायकवाड़ ठीक ठाक फॉर्म में चल रहे हैं ऑफ लेट, मैचअप्स इनके ठीक ठाक अगेंस्ट आरसीबी एंड एक बहुत अच्छा गेम इनके लिए मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अगर स्टार्टिंग में कुछ हेल्प ना हो, वर्सेस आरसीबी 33 का एवरेज रखते हैं, 144 स्ट्राइक रेट एट चेन्नई, 268 रन, 38 एवरेज, स्पिन को भी काफी बढ़िया खेलते हैं। अपफ्रंट मूविंग बॉल हो तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, एलसीए क्वालिटी प्लेयर है इस टीम के लिए। फिर चलते हैं यहाँ पे अजिंक्य रहाणे की तरफ। पिच इन्हें खास सूट नहीं करेगी एंड ये आप देख सकते हो with his data at Chennai 11 matches 173 run, सिर्फ 15 का एवरेज एंड 124 का स्ट्राइक रेट। तो कुछ कंसर्निंग नंबर्स यहाँ पे आरसीबी के सामने ठीक किया है। लास्ट सीजन का रिकॉर्ड भी, लास्ट सीजन भी अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं, बट चेन्नई में कैसा खेलेंगे वो है की क्वेश्चन। एंड अभी के लिए मैं भी मेरे टीम में ना हो, एज मैचअप्स भी इनके फेवर में नहीं है एंड स्लोअर पिचेस पे इन्हें कुछ खास मदद या मजा नहीं आता।
शिवम दुबे अच्छे प्लेयर हैं, स्पिन भी बहुत अच्छा खेलते हैं, मीडियम पेसर्स भी डाल लेते हैं। वर्सेस आरसीबी तीन मैचेस में 193 रन, एवरेज ऑफ 97, तो definitely a player worth considering. Form भी ठीक ठाक है एट चेन्नई 9 मैचेस 165 रन एवरेज, थोड़ा सा मिडलिंग है यहाँ पे, not too good not too bad. Second innings में खेलते हैं तो और भी worth considering based on his past record. सिर्फ एक ही चीज है, अलजारी जैसे प्लेयर जब खेलेंगे उनके लिए एक वीकनेस होगी, एज एट द बॉडी डालते हैं, शॉट भी डालते हैं। एज वर्सेस अलजारी एक बार आउट भी हो चुके हैं, स्ट्राइक रेट भी कुछ खास नहीं है, बिलो 100 का स्ट्राइक रेट अलजारी के सामने, तो इस बात का खास ध्यान रखिए क्योंकि ये स्टार्ट से ही रिस्क लेते हैं with the bat. Daryl Mitchell top form में चल रहे हैं, वर्ल्ड कप इनका बहुत ही ज्यादा इंप्रेसिव रहा। सिर्फ एक वीकनेस है इनकी, वो है मैंने देखा throughout the world cup I think चार बार ऑफ कटर के सामने आउट हुए, एक बार बुमराह के सामने, एक बार रॉफ के सामने एंड दो और बॉलर्स के सामने, सिर्फ वो ऑफ कटर के सामने आउट हुए हैं। उसके अलावा हर टाइप का शॉट है इनके पास विद इन द बुक. ज्यादा आईपीएल खेले नहीं है, एक ही मैच खेला आरसीबी के सामने जिसमें थे 16 run and of course Chennai में भी टी ट्वेंटी नहीं खेला अब तक। तो ये हुई डैरिल मिचेल की बात, पर जिस तरीके का फॉर्म है definitely worth backing and picking. Ravindra Jadeja हमें पता है अगेंस्ट आरसीबी इनका वो जो बीस्ट मोड है वो निकल के आ जाता है एंड एट चेन्नई भी बहुत अच्छा किया है इन्होंने, 381 रन, विकेट्स उतने ज्यादा नहीं है क्योंकि हमें पता है कभी कभार बॉलिंग फर्स्ट इन इनकी इकोनॉमी अच्छी होती है बट विकेट ज्यादा नहीं मिलते। वाइल वर्सेस आरसीबी हमें पता ही है वानखेड़े वाला वो परफॉर्मेंस भी अब तक मेरे मन में। 31 मैचेस 291 रन 26 विकेट्स, तो आपको पता है आपको ओवरऑल फैंटेसी वैल्यू इनसे मिल रही है। 20 विकेट लिया है, 20 रन रादर लिया, एक विकेट लिया, साथ साथ में एक कैच ले लिया, तो यहाँ पे आपके 50-60 पॉइंट इजीली बन जाते हैं। हेंस बहुत ही हाई वो अपॉर्चुनिटी मीटर एंड रिस्क भी उतना नहीं लेते। तो on flat tracks while bowling first इन पे आप जीएल में चांस ले सकते हो, एल्स एट चेन्नई पे इन पे इन पे चांस लेना बिल्कुल नहीं बनता। महेंद्र सिंह धोनी के लिए मैं क्या डिस्क्रिप्शन दूँ, मैं यहाँ पे ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ, क्रिकेट इसलिए देखी है मैंने इनकी वजह से, एंड बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड वर्सेस आरसीबी, बहुत अच्छे numbers at Chennai, of course कुछ खेले नहीं है ऑफ लेट एंड वो एक कंसर्न रहेगा ना ही सिर्फ इस कीपर के लिए but also for Dinesh Karthik. But I think जो भी पहले बैटिंग करे उनका लाइकलीहुड ज्यादा हो जाएगा to get an opportunity to bat. दोनों ही कीपर्स में not too much to pick. Shardul Thakur is back in Chennai after a while. Three matches, four wickets versus RCB and at Chennai now match में 12 विकेट, बहुत ही अच्छे पिक यहाँ पे। सेकंड बॉलिंग करते हुए नंबर्स और भी खास एज अंडर प्रेशर ये विकेट्स लेने के लिए जाने जाते हैं एंड प्लस सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग मतलब फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग से भी कुछ कंट्रीब्यूशन आपको मिल सकता है। हेंस इनके लिए अपॉर्चुनिटी मीटर काफी है। दीपक चहर, इनसे एक जो इशू हमें दिखती है वो ये होती है कि कभी-कभार इनके ज्यादातर ओवर्स 3 से 4 ओवर पावर प्ले में यूज कर दिए जाते हैं, रादर 3 overs in the power play, एंड जो चौथा ओवर है वो दसवें बारहवें ओवर के मार्क पे खत्म हो जाता है। तो बहुत बार ऐसा होता है कि स्टार्टिंग में हेल्प नहीं होती या स्लोअर ओवर्स होते, स्लोअर पिच होती है तो वहां पे इन्हें विकेट ज्यादा नहीं मिलते। वर्सेस आरसीबी आठ मैच में सिर्फ छह wicket and at Chennai चौदह मैचेस में नाइनटीन विकेट। तो रिकॉर्ड उतना खराब नहीं है, बट सिर्फ उस बात का ध्यान रखना है कि सामने कौन है, Virat Kohli and Faf du Plessis. दोनों स्टार्टिंग में थोड़ा समय लेके खेलते हैं तो मे बी इतनी आसानी से इन्हें विकेट ना मिले, मे बी सेकेंड बॉलिंग में ज्यादा वर्थ कंसिडरिंग है, फिर अंडर प्रेशर इन्हें मारना जरूरी हो सकता है। For Maheesh Theekshana dead sharp accurate bowler, three matches eight wickets versus RCB, बहुत ही impressive numbers, but at Chennai सात मैच में सिर्फ तीन विकेट्स। तो ये एक कनंड्रम आपके लिए, बट पिच वैसे तो ठीक ठाक है, ऐसा नहीं कि खराब पिच है इनके हिसाब से, बट इन्हें खास विकेट्स मिले नहीं है, बट इकोनॉमी इनकी अच्छी रही है। कुछ बैटर्स के सामने पिटे हैं, लोअर ऑर्डर बैटर्स के सामने विकेट्स लिए हैं, हेंस मैचअप्स थोड़े वापस अप एंड डाउन कह सकता हूँ। एंड फॉर्म भी इनका खास नहीं रहा, हमने देखा वर्सेस बांग्लादेश रिशाद हुसैन खास इनके पीछे पड़े थे in the T twenties, and flat tracks में कभी कभार इन पे रिस्क लिया जा सकता है। तो हेंस मेरे लिए एक फिफ्टी फिफ्टी पिक है, एज कुछ चीजें बहुत अच्छी, कुछ चीजें बहुत खराब। Post the toss and post the pitch report इन पे कॉल लिया जाएगा, एज इनकी एक्यूरेसी से बहुत सारे एलबीडब्ल्यू बोल्ड बोनस पॉइंट्स मिल जाते हैं हमें इन फैंटेसी। मुस्तफिजुर रहमान वापस इनका फॉर्म कुछ खास नहीं, वाइल पिच में भी इन्हें सूट कर जाए वर्सेस आरसीबी आठ मैच में सिर्फ छह विकेट्स, एंड हमें पता है इन जो आरसीबी की बैटिंग है काफी क्वालिटी बैटिंग है इनके पास, तो अगर हमें लग रहा है कोलैप्स होगा तो वहां पे इनका काम बन सकता है, एल्स I don't know कि कितना इन्हें अपॉर्चुनिटी मिलेगा। प्लस इनका एक आध ओवर खराब गया तो क्या ये ओवर्स भी कंप्लीट करेंगे, that is a big question mark. तो ये हुई टीम चेन्नई की बात। अब चलते हैं टीम बैंगलोर की तरफ एंड पहला प्लेयर ऑफ कोर्स होंगे Virat Kohli, all phase batter, one of the best in the world. अगर इनिंग्स बनानी सीखनी है तो कोई इनसे सीखे। कभी कभार स्लो स्टार्ट कर सकते हैं वर्सेस स्पिन, एंड वही है एक वीकनेस इनकी यहाँ पे जिन्हें कॉल आउट किया जा सकता है, स्पेशली अगर लेफ्ट आर्म स्पिन के सामने इन्हें स्टार्ट करना हो। Versus Chennai 31 matches, 999 runs and average of 37। At Chennai भी इन्होंने काफी अच्छा किया है, 332 रन्स एंड 32 का एवरेज। तो ऑफ कोर्स बेस, बेस टीम में बिल्कुल ये जगह ढूंढेंगे हमारे लिए। ये हुई विराट कोहली की बात। याद रखिए कि सीरीज लीडर बोर्ड भी आ रहा है, तो जीएल में आप जो भी रिस्क लोगे वो आपको फायदा देंगे। यहाँ पे सीरीज लीडर बोर्ड क्या है, स्टार्टिंग में जो लीडर बोर्ड की हमने बात की वो था इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड, जहां आप ज्यादा लीग ज्वाइन करोगे तो आपकी रैंक बढ़ेगी। यहाँ पे क्या होगा, आप ज्यादा टीम्स बनाइए एंड जो ग्रैंड लीग है वो ज्वाइन करिए। उससे क्या होगा कि जो आपकी बेस्ट टीम की पॉइंट्स है वो काउंट की जाएगी टुवर्ड्स द लीडर बोर्ड. तो जब आप सब सब के सब मैचेस वहां पे खेलेंगे आपकी रैंक वहां पे इंप्रूव हो जाएगी। बहुत सारे लोग होंगे जो एक आध मैच मिस कर जाएंगे, कुछ लोग ज्यादा टीम्स नहीं बना पाएंगे, तो हर मैच में कंसिस्टेंटली खेलिए और ज्यादा टीम्स बनाइए। बेस्ट पार्ट क्या है यहाँ पे कि कंपटीशन सिर्फ 75,000 स्पॉट्स का यहाँ पे आप देख सकते हैं।
एंड प्राइस पूल भी अच्छा खासा टू लाख का फर्स्ट प्राइज जो फॉर सेवेंटी फाइव थाउजेंड स्पॉट्स काफी अच्छा है। तो ensure you sign up right away on the MyMaster11 app. App का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब चलते हैं फैफ डुप्लेसी की तरफ, चेन्नई के ex and versus CSK three matches में 108 रन 36 का एवरेज एंड एट चेन्नई। अगर कोई कंडीशंस बेस्ट जानता है फ्रॉम द आरसीबी टीम वो होंगे यही, एज बहुत खेल चुके हैं यहाँ पे 19 मैचेस में 553 रन काफी अच्छा किया हुआ है इन्होंने यहाँ पे। सिर्फ एक की वीकनेस है इनकी कि लेफ्ट आर्म पेस के सामने कभी कभार स्टार्ट में स्ट्रगल करते हैं, जो हमने विराट के साथ भी देखा है। तो अगर मुकेश चौधरी ये गेम खेलते हैं उन पे जरूर एक नजर बनाए रखिएगा। अब चलते हैं रजत पाटीदार की तरफ, जिनका रीसेंट टेस्ट डेब्यू कुछ खास नहीं रहा। उसके अलावा ये स्पिन अच्छा खेलते हैं, लेफ्ट आर्म स्पिन भी बहुत अच्छा खेलते हैं 170 की स्ट्राइक रेट से। तो अगर जडेजा को किसी को न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा उसमें रजत पाटीदार का बहुत बड़ा रोल यहाँ पे हो सकता है। वर्सेस चेन्नई एक मैच में सिर्फ 21 run and two matches 9 run at Chennai. Glenn Maxwell बहुत फेमस मैचअप है इनका जडेजा के सामने, टीम के सेकंड स्पिनर है। ऑफकोर्स अपॉर्चुनिटी मीटर बहुत है बट रिस्क मीटर भी बहुत है, ये काफी रिस्क लेके खेलते हैं। एंड मैचअप थोड़े concerning but of course base team में जगह ढूंढेंगे ये, एज इनकी जो बॉलिंग भी है बहुत प्रभावित कर सकती है यहाँ पे। Cameron Green middle order batter plus pacer, इन कंडीशंस को में भी, ये कंडीशंस में भी इन्हें खास शूट ना करे, specially with the bat and with the ball भी कितना मौका मिलेगा that depends on the number of pacers in this team. Mahipal Lomror handy batter है, लास्ट ईयर कुछ यूजफुल नॉक्स खेल के गए थे down the order at Chennai two matches 47 run and versus CSK two matches 18 run. GL में बिल्कुल आप इन्हें रोटेट कर सकते हो। दिनेश कार्तिक ये इनका होम ग्राउंड है, यहाँ पे एट चेन्नई 15 मैचेस में 294 run and versus CSK 29 का एवरेज रखते हैं। पहले बैटिंग करेंगे तो डेफिनेटली इन्हें पिक किया जा सकता है। करण शर्मा लेगी है, ये चेन्नई के लिए भी खेल चुके हैं पहले एट चेन्नई, बट एक भी विकेट नहीं मिला इन्हें। वर्सेस सीएसके सात मैच में सिर्फ तीन विकेट एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं 75 रन ये बना चुके हैं। तो of course with the bat थोड़े से हैंडी रह सकते हैं, अनलेस बहुत ज्यादा स्लो पिच हो मे बी इन्हें कंसिडर ना किया जाए, जीएल में आप रोटेट कर सकते हो। अल्जारी जोसेफ डेफिनेटली मेरी टीम में रहेगा, जिस तरीके का विकेट टेकिंग नैक है इनके पास ये जरूर काम आएगा। एंड वर्सेस सीएसके भी तीन मैच में पांच विकेट ले चुके हैं, वो शार्प यॉर्कर है इनके पास and LBW bowled bonus points भी आपको दे के जा सकते हैं। मोहम्मद सिराज अब वाइल अभी के लिए मेरी टीम में रहेंगे क्योंकि अपॉर्चुनिटी मीटर इनका हाई है एंड मुझे लग रहा है तीन से चार ओवर ये बिल्कुल करेंगे यहाँ पे। एक जो बिग कंसर्निंग वाला पॉइंट है, आप वर्सेस सीएसके इनके नंबर देखिए, नौ मैच में सिर्फ दो wicket, but highly improve bowler हैं, हेंस मैं इन्हें बैक कर रहा हूँ। एंड एट चेन्नई सात मैच में सात विकेट्स है, जो ठीक ठाक नंबर्स है।
वाइशाख विजय कुमार एक मैच में एक विकेट वर्सेस चेन्नई एंड कह सकते हैं एक अपकमिंग बॉलर है, जीएल में आप इन्हें रोटेट कर सकते हो। तो ये हुई हमारी दोनों टीम्स की बात। अब बात करते हैं आज के मैचअप्स की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्लेन मैक्सवेल वर्सेस रविंद्र जडेजा, 70 और 51, छह बार यहाँ पे आउट हो गए हैं ये रविंद्र जडेजा को। तो वाइल स्ट्राइक रेट अच्छा है, छह बार आउट होना भी काफी हाई नंबर है यहाँ पे। विराट कोहली वर्सेस रविंद्र जडेजा तीन बार आउट हुए हैं, स्ट्राइक रेट भी यहाँ पे खराब। While Ajinkya Rahane versus Karan Sharma 52 और 54 and 3 dismissals. Ruturaj Gaikwad versus Mohammad Siraj 53 of 39, एक डिसमिसल बट स्ट्राइक रेट यहाँ पे ठीक ठाक। तो सम इंटरेस्टिंग मैचअप्स, ऐसा नहीं कहूँगा कि आप यहीं में से किन्हीं भी बैटर्स को डायरेक्टली ड्रॉप कर सकते हो, बट जीएल रोटेशंस में जरूर इन, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब बनाते हैं हमारी आज की fantasy team. So we start with the keeping section. Dinesh Karthik and M S Dhoni दोनों ही डिसेंट चॉइसेस। जो भी पहले बैटिंग करेगा मैं उनके साथ जाऊंगा, अभी के लिए जा रहा हूँ with MS. In the batting section Virat Kohli, Ruturaj Gaikwad, Faf du Plessis and Daryl Mitchell. मैं चारों में से किसी को भी नहीं छोड़ूंगा, एज चारों काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हो सकते हैं इस मुकाबले में हमारे लिए। In the allrounder section Glenn Maxwell, Ravindra Jadeja and Rachin Ravindra, specially अगर ओपनिंग कर रहे हैं तो इन पे चांस लेने का मतलब नहीं बनता। वाइल बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए तो मोहम्मद सिराज, शार्दुल ठाकुर, ये होंगी मेरी की चॉइसेस। उसके अलावा अल्जारी जोसेफ या महेश तीक्षणा में से कोई भी एक, अभी के लिए मैं जा रहा हूँ विद अल्जारी जोसेफ। अगर महेश तीक्षणा के हिसाब से मुझे लग रहा है कि पिच में कुछ हेल्प होगी तो मैं उनके साथ भी जा सकता हूँ इस स्लॉट में। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो captain and vice captain will be between Ravindra Jadeja and Glenn Maxwell. अब मैं टीम इतना जल्दी कैसे पिक कर लिया हूँ वो क्योंकि इसलिए मैंने आपको प्लेयर कार्ड में सब कुछ समझाया था। आप एक बार जाके पीछे स्क्रॉल कर लीजिएगा ताकि आपको समझ में आ जाए कि मैं हर प्लेयर को क्यों पिक कर रहा हूँ या क्यों पिक नहीं कर रहा हूँ। ये मैं इस सेक्शन में एक्सप्लेन करने का काम वो पहले ऑलरेडी हो चुका है। तो ये हुई हमारी बेस टीम की बात, ये आपको दिख रही है करेंटली आपके स्क्रीन पे। अब चलते हैं हमारे आज के जीएल ऑप्शंस की तरफ एंड फिर हम वापस आएंगे इसी सेक्शन में टू अंडरस्टैंड कि आप किन प्लेयर्स को रोटेट कर सकते हो। तो grand league options, low select dark horse picks Alzarri Joseph जो ऑलरेडी मेरी टीम में, अगर टॉम करन भी खेलते हैं पहले बॉलिंग करते हैं तो डेफिनेटली कंसिडर करूंगा। उसके अलावा शार्दुल ठाकुर या महेश तीक्षणा दोनों ही बहुत अच्छे चॉइसेस यहाँ पे बन सकते हैं। High select droppers bomb Mohammed Siraj अभी के लिए ले रखा है, ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ क्यों। And high select droppers bomb क्यों होंगे, क्योंकि उनके नंबर्स वर्सेस चेन्नई है, वैसे वो आप जाके देख सकते हो उनके प्लेयर कार्ड पे। कैमरन ग्रीन उसके अलावा क्योंकि कंडीशंस इन्हें खास यहाँ पे सूट नहीं करेंगी, स्पेशली अगर स्लो पिच होगा। Grand league captaincy vice captaincy choices, batting first bowling second Jadeja, batting second bowling first Kohli and उसके अलावा बोथ मैक्स बोथ सिचुएशंस में मैक्सवेल एंड फैफ अच्छी चॉइसेस यहाँ पे बन सकते हैं। अब चलते हैं आज के प्लेयर रोटेशन ऑप्शंस की तरफ।
तो एक अच्छी बात क्या हो जाती है आईपीएल में कि हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस है, क्योंकि बहुत सारे क्वालिटी प्लेयर्स यहाँ पे अवेलेबल होंगे। तो अनुज रावत अगर खेलते हैं, ओपनिंग करते हैं, ओपनिंग के आसपास भी कहीं होते हैं इन द टॉप ऑर्डर, तो एक बहुत अच्छी चॉइस बन सकते हैं। इन द बैटिंग सेक्शन बात की जाए तो शिवम दुबे स्पिन के अच्छे खिलाड़ी हैं, तो बिल्कुल कंसिडर कर सकते हो। अगर पिच बहुत फ्लैट है तो अजिंक्य रहाणे को भी कंसिडर कर सकते हो। While on the slow pitch you can also consider Rajat Patidar as against left arm spin, बहुत क्रूशियल रोल हो सकता है इनका। उसके अलावा ऑलराउंडर सेक्शन में Cameron Green if a flat pitch, Moeen Ali matchups अच्छे हैं इनके, अगर खेलते हैं इस गेम में तो definitely worth considering with the bat form काफी खराब रहा है। टॉम करन की बात मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए तो अगर स्टार्टिंग में कुछ हेल्प हो ड्यू टू द ह्यूमिडिटी तो दीपक चहर एक अच्छी चॉइस वहां पे बन सकते हैं। लॉकी फर्गसन ऑफ कोर्स थोड़े एराटिक रहे हैं ऑफ लेट, बट ऐसे टाइप के प्लेयर है कि ग्रैंड लीग्स में आप रोटेट कर सकते हो, अपने दिन पे 3 से 4 विकेट वो ले जा सकते हैं। Same for Reece Topley, Mustafizur Rahman if bowling first, Karan Sharma if bowling second, Mukesh Choudhary if bowling first. And जब आप जीएल में विराट या फैफ पे रिस्क ले रहे हो तो मुकेश चौधरी को डेफिनेटली उस टीम में आप पिक कर लेना। तो ये रहे हमारे आज के GL options and GL rotations. I hope आप सबको ये preview. Do remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram. Hopefully for the next game itself, अगले प्रीव्यू के लिए जल्दी मिलेंगे। एंड लाइक बटन जरूर हिट करिएगा अगर आपको ये कंटेंट पसंद आया हो तो कमेंट एंड शेयर जरूर करिए। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support. Please remember to play responsibly because this game involves an element of financial risk. See you all very soon.